Gujarat Titans के खिलाफ होने वाले मुकाबले से कुछ घंटे पहले ही Ravindra Jadeja ने घोषित की अपनी प्लेइंग 11। जानेंगे कौन-कौन से खिलाड़ियों को किया गया है टीम से बाहर और कौन-कौन से खिलाड़ियों को मिलेगा टीम में मौका। वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको लगता है कि Chennai Super Kings Gujarat Titans को हरा पाएगी तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। IPL 2022 से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। IPL 2022 में Gujarat Titans के खिलाफ Chennai Super Kings मैदान पर उतरने वाली है। Chennai Super Kings के लिए ये सीजन काफ़ी निराशाजनक रहा है। अभी तक खेले गए पांच मुकाबलों में से सिर्फ एक ही मुकाबले में Chennai Super Kings को जीत हासिल हुई है। Chennai Super Kings आने वाले मुकाबलों में अच्छा प्रदर्शन करते हुए प्लेऑफ तक जरूर पहुंचना चाहेगी। Gujarat Titans के खिलाफ होने वाले मुकाबले में Chennai Super Kings की टीम में हमें दो बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं। ओपनिंग बल्लेबाज Ruturaj Gaikwad का अभी तक निराशाजनक प्रदर्शन रहा है। अभी तक खेले गए पांचों मुकाबलों में उनके बल्ले से एक भी बड़ी पारी देखने को नहीं मिली और ना ही वो अपनी टीम को अच्छी शुरुआत दिला पाए। Ruturaj Gaikwad की जगह प्लेइंग 11 में Subhranshu Senapati को शामिल किया जा सकता है। तेज गेंदबाज Mukesh Choudhary अभी तक खेले गए मुकाबलों में काफी महंगे साबित हुए हैं। Mukesh Choudhary ना तो बल्लेबाजों को रन बनाने से रोक पा रहे हैं और ना ही विकेट ले पा रहे हैं। Mukesh Choudhary की जगह प्लेइंग 11 में Rajvardhan Hangargekar को शामिल किया जा सकता है। Rajvardhan Hangargekar 140 से अधिक की स्पीड से गेंदबाजी करते हैं, साथ में निचले क्रम में जरूरत पड़ने पर तेज तर्रार पारियां खेल सकते हैं। Gujarat Titans के खिलाफ होने वाले मुकाबले में अगर हम Chennai Super Kings की प्लेइंग 11 को देखें तो Subhranshu Senapati, Robin Uthappa, Moeen Ali, Ambati Rayudu, Shivam Dube, Ravindra Jadeja, Mahendra Singh Dhoni, Dwayne Bravo, Maheesh Theekshana, Chris Jordan और Rajvardhan Hangargekar को मौका दिया जा सकता है। आपको क्या लगता है, क्या Chennai Super Kings Gujarat Titans को हरा पाएगी? आप अपनी राय नीचे कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें।